एक और बड़ी खबर चुनावी बांड से जुड़ी इस वक्त की बड़ी खबर। एसबीआई ने Supreme Court में हलफनामा दाखिल किया। चुनावी बांड के आंकड़ों को चुनाव आयोग को सौंपा। Supreme Court के आदेश पर आंकड़ों को सौंप दिया गया है, क्योंकि इससे पहले जब सुनवाई हुई थी तो कड़ी फटकार लगाई गई थी कोर्ट की तरफ से एसबीआई को, और उसके बाद कल तक की डेडलाइन दी गई। जब कल यहाँ पर पाँच बजे के बाद यहाँ पर जो डिटेल्स था उसको जमा करा दिया गया और अब हलफनामा भी दायर कर दिया गया। सुमित मेरे साथ, मेरे सहयोगी तमाम जानकारी के साथ इस वक्त लाइव मौजूद हैं। सुमित, एसबीआई की तरफ से बीते रोज चुनाव आयोग को डेटा सौंप दिया गया, अब चुनाव आयोग को उसको अपलोड करना होगा, लेकिन एसबीआई ने Supreme Court में जानकारी दी हलफनामा के जरिए।
जी बिल्कुल प्रिया, देखिए एसबीआई के जो चेयरमैन है दिनेश कुमार खरा, उन्होंने एक हलफनामा Supreme Court में अब से थोड़ी देर पहले दाखिल किया है और Supreme Court को बताया है कि 11 मार्च को जो Supreme Court ने आदेश दिया था उस आदेश का पालन कर दिया गया है। 12 मार्च को दो सेटों में चुनावी बांड की जो जुड़ी जानकारी, जो आंकड़े थे वो चुनाव आयोग को सौंप दिए गए हैं। जो अहम बातें हलफनामे में कही गई है उसमें सीधे तौर पर कहा गया है कि इस पूरे मसले पर 1 फरवरी 2019 से लेकर 15 फरवरी 2024 तक 22,000 कुछ जो बांड हैं वो खरीदे गए थे, जिसमें से 22,030 जो बांड हैं वो भुना लिए गए हैं। इसका साफ मतलब है प्रिया कि 100 कुछ जो बांड हैं वही अब बचे हुए हैं जिसको राजनीतिक दलों द्वारा भुनाया नहीं गया है।
हम्म।
बाकी 22,030 जो बांड थे वो राजनीतिक राजनीतिक दलों ने कैश कर लिया है, यानी कि उनको उस बांड का पैसा मिल चुका है। तो निश्चित तौर पर Supreme Court के फैसले के बाद जो है, क्योंकि Supreme Court का जो फैसला था वो 15 फरवरी का था, उसके बाद से Supreme Court ने कहा था एसबीआई को कि कोई भी बांड जो है वो खरीदा ना जाएगा, ना ही उसे इनकैश किया जाएगा।
हम्म। हम्म।
तो फिलहाल जो Supreme Court का फैसले का असर बस यही है कि आगे से जो बांड की जो खरीदने की प्रक्रिया है वो नहीं होगी, लेकिन ज़्यादातर जो बांड हैं वो राजनीतिक दलों की ओर से इन कैश कर लिए गए हैं।
हम्म।
यानी कि बाईस हजार बाईस हजार तीस जो बांड हैं वो राजनीतिक दलों ने इन कैश कर लिए हैं। बाईस हजार दो सौ सत्रह जो बांड हैं वो खरीदे गए थे, जिसमें से ज़्यादातर बाईस हजार तीस जो बांड हैं वो इन कैश कर लिए हैं।
हम्म। सुमित, एक क्लैरिटी इस बात पर दीजिएगा, क्योंकि इससे पहले जब सुनवाई हुई थी तो एसबीआई की तरफ से कहा गया था कि उसे वक्त चाहिए क्योंकि मिलान करना है कि कितने बांड की खरीदारी हुई, किस पार्टी में आ, ये क्रेडिट हुई, कहाँ ये भुनाया गया।
तो राजनीतिक दलों के लिए एक तरह से फायदा हुआ है इस बीच।
लेकिन जब फिर उसके बाद कोर्ट ने कहा कि आपसे हम मिलान के लिए नहीं कह रहे, आप बस जितने बांड खरीदेंगे आप उसका विवरण दे दीजिए। क्या इसके बाद ये जो पूरी प्रक्रिया है वो यहीं पर क्या समाप्त हो जाएगी या फिर मिलान करके डेटा वापस से देना होगा? इसको लेकर के क्लैरिटी सुमित।
देखिए, जिस तरह से हलफनामा एसबीआई ने दाखिल किया है उसमें क्लैरिटी सीधे तौर पर दिख रही है। जहां तक मिलान की बात एसबीआई कर रहा था वो मिलान की जो प्रक्रिया है वो पूरी नहीं हो पाई है, लेकिन ये जरूर आंकड़े में एसबीआई ने Supreme Court को बताया है कि बाईस हजार दो सौ सत्रह जो बॉन्ड हैं वो खरीदे गए थे राजनीतिक दलों की ओर से, जिसमें से 22,030 जो बॉन्ड हैं वो भुनाए जा चुके हैं।
हाँ। हम्म। ठीक।
इसका साफ मतलब है कि ज़्यादा बॉन्ड जो है वो राजनीतिक दलों को मिल चुका है, वो इनकैश हो चुके हैं, उसका पैसा उन्हें मिल चुका है।
हम्म।
100 कुछ जो बॉन्ड हैं वही अब तक नहीं भुनाए जा चुके हैं। तो अब ये जो पूरी जानकारी है वो एसबीआई ने चुनाव आयोग को दे दी है।
हम्म।
इस, इस जानकारी को चुनाव आयोग अपनी वेबसाइट पर अपलोड करेगा 15 मार्च को शाम 5 बजे तक।
हम्म।
अब पब्लिकली लोग जान सकेंगे कि कौन, किन लोगों ने कौन से राजनीतिक दलों को कितना चंदा दिया था, इसकी जानकारी जो है अब पब्लिकली हो पाएगी, लोग जान सकेंगे।
हाँ। हम्म।
लेकिन सीधे तौर पर ज्यादा जो कैश है, ज्यादा जो बॉन्ड है वो इन कैश हो चुके हैं।
हम्म। ठीक है, ज़्यादा जो बॉन्ड्स हैं वो इनकैश हो चुके हैं, ये एक बड़ी खबर है और ये एक बड़ा डिटेल है इस पूरे मामले में, क्योंकि आ, जिस तरीके से पूरी प्रक्रिया आगे बढ़ी, एक तरीके का एसबीआई पर भी ये दबाव था कि वो तमाम डॉक्यूमेंट जल्द से जल्द वहां पर सबमिट करे, क्योंकि Supreme Court ने सीधे तौर पर कह दिया था सुमित कि अगर एसबीआई की तरफ से इस बाबत वहां पर आंकड़े प्रस्तुत नहीं किए जाते तो कोर्ट की अवमानना को लेकर के मुकदमा दायर हो सकता है, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट लग सकता है।
हाँ, तो कॉल कट गया था बीच में।
जी सुमित, शायद सुमित डिस्कनेक्ट हो गए, लेकिन हम आपको ये बड़ी खबर बता रहे हैं कि बीते रोज दरअसल यहाँ पर एसबीआई की तरफ से Supreme Court के आदेशों की पालना करते हुए दरअसल ये जो पूरा डिटेल्स है और ये जो पूरी विवरण है आंकड़ों का, वो चुनाव आयोग को दिया गया था, क्योंकि कोर्ट ने कहा था कि 12 तारीख को 5 बजे तक ये जो तमाम आंकड़े हैं वो वहाँ पर चुनाव आयोग को दे देना है। हालांकि अब चुनाव आयोग को इसको अपलोड करना होगा, यानी कि 15 तारीख तक जो डेडलाइन चुनाव आयोग को दी गई थी कि वो हर एक डिटेल्स यहाँ पर करे कि कितने बॉन्ड की खरीदारी हुई। और सुमित जिस बात का जिक्र कर रहे थे कि अधिकांश जो बॉन्ड हैं जिसको खरीदा गया था और उस टाइमलाइन में जिस पीरियड में इसकी खरीदारी हुई थी वो अधिकांश ऐसे हैं जिनको इनकैश कर लिया गया। हालांकि कई सारे ऐसे बॉन्ड्स हैं जिनको अभी तक भुनाया नहीं गया। अब आगे उनके लिए प्रक्रिया क्या होगी वो देखना होगा, लेकिन चुनावी बॉन्ड से जुड़ी इस वक्त की जो सबसे बड़ी खबर है वो यही कि एसबीआई ने कोर्ट में हलफनामा दाखिल कर दिया है।